Cancer एक वैश्विक बीमारी है और ये तेज़ी से बढ़ रही है, लेकिन अभी भी लोगों में Cancer को लेकर जागरूकता की कमी है। इसीलिए आज Hello Doctor सेगमेंट में हम बात करेंगे Cancer अवेयरनेस को लेकर, जिसके लिए हमारे साथ एक्सपर्ट्स मौजूद हैं। आइए स्वागत करते हैं Dr. Dodul Mondal का। स्वागत है आपका हमारे शो में। आप हैं associate director, department of oncology, Max Hospital, Delhi.
साथ ही welcome करना चाहेंगे Dr. Navneet kaur का। नमस्कार, director professor surgery UCMS and GTB hospital. Doctor साहब, सबसे पहला सवाल तो मैं आपसे यही जानना चाहूँगा कि कई बार कुछ टर्म्स आती हैं और हमें उन्हें बेहतर समझना ज़रूरी है, जैसे बिनाइन या मेलिग्नेंट, तो क्या फ़र्क है इनमें?
देखिए, अभी भी आपके जो प्रोग्राम है उन्होंने बताया कि ट्यूमर हो जाता है और वो फैलने की बीमारी हो जाती है। तो ट्यूमर को हम लिटरली अगर हिंदी में ट्रांसलेट करें तो उसका मतलब है गांठ। शरीर में गांठ किसी वजह से भी होती है और सब उनमें से खतरे वाली नहीं होती हैं। तो ट्यूमर को हम Cancer से कोरिलेट नहीं करते हैं immediately कि दोनों सेम नहीं हैं, दोनों अलग अलग टर्म्स हैं।
Okay
बेनाइन का मतलब ये है कि वो वाली गांठ है जो कि शरीर के किसी हिस्से में फैलने का खतरा नहीं रखती है, जबकि मेलिग्नेंट वो वाली गांठ है या वो वाला ट्यूमर है जो कि बॉडी में स्प्रेड हो सकता है।
okay okay
हम्म।
तो जो बेनाइन है वो खतरे वाली बात नहीं है, उसको अगर डायग्नोसिस बनता है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है।
okay
जबकि मेलिग्नेंट है तो उसका मतलब ये है कि आपको पूरा जो ध्यान रख के जो भी बेस्ट पॉसिबल ट्रीटमेंट है वो लेने की ज़रूरत है।
तो यानी जो सिस्ट होता है क्या वो भी Cancer में कन्वर्ट हो सकता है?
सिस्ट भी एक तरह की गांठ है जो कि पानी से भरी होती है या फ्लूइड फिल्ड होती है, एग्जैक्टली पानी तो नहीं होता, और वो भी कैंसरस हो सकती है।
हम्म।
लेकिन ये सब जो सिस्ट बनने की बहुत सारी वजह हैं और उसमें से सेवेंटी परसेंट जो है वो बेनाइन की कैटेगरी में आती हैं जिसमें ख़तरा नहीं होता है।
okay
okay.
तो सिस्ट जनरली is एक बीमारी जिसको कि लेके बहुत डरने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन टेस्टिंग की ज़रूरत है क्योंकि उसमें से कुछ परसेंट मेलिग्नेंट भी हो सकती हैं।
जी। ओके।
okay लेकिन डॉक्टर साहब, आपको लगता है पिछले दशक भर की अगर बात करें तो Cancer सर्वाइवर्स की इतनी सक्सेस स्टोरीज हैं कि एक वक्त में जो डर या घबराहट Cancer से एसोसिएट होता था उसमें बहुत कमी आई है अब?
आपने बहुत अच्छी ये एक पॉइंट उठाई है, मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ इससे। मैं तो ये कहता हूँ कि अगर हमारा मेडिकल साइंस का कोई सक्सेस स्टोरी है तो शायद उसमें Cancer का सक्सेस स्टोरी बहुत सामने आएगा। पिछले पचास साल में Cancer की सर्वाइवल रेट बहुत बढ़ चुका है। और अगर हम ये अमेरिकन ऑर्गेनाइजेशन का हम देखते हैं, अमेरिकन जो एस्को हम कहते हैं, American Society for Clinical Oncology, इनका जो पिछले बीस साल का जो डेटा है तो उसमें thirty to thirty five percent cancer mortality कम हो चुकी है। यानी Cancer से डेथ का चांसेस आज के दिन में बीस साल पहले से अगर हम कंपेयर करें तो Cancer से डेथ का रिस्क thirty to thirty five percent कम हो चुके हैं। सर्वाइवल की अगर हम बात करते हैं कि Cancer होने के बाद कितना साल कोई बच सकते हैं, उसमें भी बहुत इम्प्रूवमेंट हुई है।
यस।
कई सारी बीमारी था जहाँ पे हम पहले बोलते थे कि पाँच परसेंट चांस है, आज के दिन में वो पच्चीस तीस परसेंट हो चुका है। ब्लड Cancer जिसको एक टाइम पे हम मानते थे कि होते ही डेथ है, उसमें अस्सी टू नाइन्टी परसेंट आजकल के दिन में क्योर हो सकता है अगर टाइम पे ट्रीटमेंट होता है तो।
Very nice, very nice.
Breast cancer time पे डायग्नोसिस होने से नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट क्योर हो जाता है। तो सक्सेस स्टोरी तो बहुत अच्छी है।
जी बिल्कुल, और इसलिए डॉक्टर्स को और पूरे मेडिकल स्टाफ को ग्रैटिट्यूड कि हमने साइंस में इतनी तरक्की कर ली। लेकिन Cancer अवेयरनेस पर यदि आप भी कोई सवाल करना चाहें डॉक्टर नवनीत से, डॉक्टर दोदुल से, तो हमारे स्टूडियोज़ का नंबर नोट करें। Delhi का एसटीडी कोड है शून्य एक एक और नंबर है दो तीन शून्य नौ सात पाँच तीन दो।
Zero double one is our code and number is two three zero nine seven five three two. Doctor, जब हम बात कर रहे हैं कि सक्सेस, आपने स्टोरीज बताई, सक्सेस रेट के बारे में बताया, लेकिन जो स्टेजेस हैं उसमें ऐसा कहते हैं कि जब लास्ट की स्टेज होती है तो थोड़ा मुश्किल हो जाता है इंसान को पूरे तरीके से क्योर कर पाना, तो क्या ये सच है या एक मिथ है?
पूरा मिथ तो नहीं कहूँगा, इसमें बिल्कुल सच्चाई है। जैसे हम अभी बात कर रहे थे कि सक्सेस स्टोरी बहुत अच्छा है। सो Cancer को हम जनरली चार स्टेज में डिवाइड करते हैं, स्टेज वन टू थ्री फोर। Stage one two three मतलब है जहाँ पे Cancer एक ऑर्गन या फिर उसके बिल्कुल नज़दीक में लिमिटेड है, और स्टेज फोर मतलब जहाँ पे Cancer दूसरा कोई ऑर्गन में फैल चुका है। जैसे कि मान लीजिए किसी का Cancer फेफड़े में या लंग्स में स्टार्ट हो रही है, लेकिन वो स्प्रेड होकर लिवर में पहुंच गया, फिर ब्रेन में पहुंच गया, तो हम इसको कहेंगे stage four cancer. Last stage of cancer mostly हम स्टेज फोर को कहते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि लास्ट स्टेज ऑफ पेशेंट है।
जी।
लास्ट स्टेज ऑफ पेशेंट का हम कई चीज़ देखते हैं कि पेशेंट के फिटनेस कैसे हैं, उनका और क्या क्या प्रॉब्लम्स है, तो वो एक अलग चीज़ है।
जी। जी।
कई लोग इसके अंदर कंफ्यूज हो जाते हैं कि लास्ट स्टेज मतलब लास्ट स्टेज ऑफ पेशेंट हो गया।
जी। जी बिल्कुल, तो लास्ट स्टेज ऑफ Cancer तो वहाँ पर भी ट्रीटमेंट उपलब्ध है, लेकिन अर्ली स्क्रीनिंग बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है।
बिल्कुल ट्रीटमेंट उपलब्ध है।
तो डॉक्टर नवनीत, क्या इतने सारे Cancer हैं, हर Cancer का लक्षण अलग है, हर एक Cancer को क्या अलग तरीके से स्क्रीन किया जाता है?
जी हाँ, फ़िलहाल तो <clears throat> जो अभी हमारी करंट मेडिकल साइंस है, अभी इतनी एडवांसमेंट है कि हम अलग अलग बीमारियों की अलग अलग स्क्रीनिंग टेस्ट करते हैं।
ओके।
लेकिन इन फ्यूचर ये भी बहुत बड़ी बड़ी उम्मीद है कि एक सिंपल ब्लड टेस्ट से कई तरह के कैंसर्स का डायग्नोसिस बन पाएगा, लेकिन वो मंजिल अभी दूर है।
ओके। हम्म।
हम्म।
तो अभी जो कॉमन कैंसर्स हैं, जैसे कि औरतों में ब्रेस्ट का Cancer या सर्विक्स का Cancer बहुत कॉमन है, जेंट्स में डॉक्टर साहब ने बताया लंग Cancer बहुत कॉमन है, ओरल Cancer हमारे पार्ट ऑफ द वर्ल्ड में बहुत कॉमन है क्योंकि हमारी सर्टेन प्रैक्टिसेस हैं, सोशल प्रैक्टिसेस। तो इन सब के लिए अलग अलग स्क्रीनिंग टेस्ट हैं।
ओके।
कुछ बहुत आसान है, बहुत ही केवल एक मरीज़ के चेकअप से हो जाते हैं, कुछ के लिए कुछ खास टेस्ट करने पड़ते हैं।
जी।
ओके, इस समय एक कॉलर है हमारे उड़ीसा से, ब्रजेश जी। हेलो।
Hello Brajesh ji, good morning.
Good morning sir.
जी, सवाल पूछिए।
सर मेरा ना शरीर में सिस्ट हुआ है।
ओके।
वो मैं दस साल पंद्रह साल करीब मुझे हो गया है ये सिस्ट मेरे शरीर में, जब मैं पढ़ाई कर रहा था। अभी तो Delhi एनसीआर में रहता हूँ। बट सर कई बार मैं इसको पता चला कि ये लाइपोमा कोई बोलते हैं, और ये कांड जो है ना धीरे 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 शरीर में बहुत जगह हो गए हो रहे हैं, और मेरे हाथ में खास करके थोड़े बड़े साइज में हो गया है।
ओके।
तो कई बार मैं सोचता हूँ कि इसको जाके सर्जरी करके रिमूव कर दूँ क्या, बट देखता हूँ कि शरीर में सब जगह हो रहा है धीरे धीरे, छोटे से बड़े बड़े, दस बारह साल हो गया, तो इसके ऊपर कोई डिसीजन मैं नहीं ले पा रहा हूँ।
हम्म। जी जी, सर्जन डॉक्टर हमारे साथ हैं।
मुझे कृपया कोई मदद करेंगे आप?
जी।
हाँ। <clears throat> तो आपकी एक परेशानी है जिसमें कि जो चिकनाई की गांठें हैं वो बन जाती हैं, या कई बार वो नसों से जुड़ी हुई गांठें होती हैं।
जी सर।
आमतौर पे इन गांठों को हम लोग नहीं छेड़ते जब तक कि वो किसी ऐसी जगह पर ना हो जहाँ पर कि बहुत आ, परेशानी पैदा कर रही हो, देखने में बुरा लग रहा हो, या उसकी प्रेशर की वजह से दर्द हो रहा हो, या कोई फंक्शन में डिस्टर्बेंस आ रही हो। तो जब ऐसी सिचुएशन होती है कि कोई पर्टिकुलर सिम्टोमेटिक गांठ बन जाती है तो उसका ऑपरेशन किया जा सकता है, लेकिन कोई भी जांच किए बगैर ये कहना कि ये इलाज है पॉसिबल नहीं है। तो आप एक बार डॉक्टर के पास जाएं, उसमें वो एक सिंपल सुई डाल के उसका पानी लेके वो टेस्ट करके बता देते हैं। अगर उन्होंने लाइपोमा का नाम लिया तो वो एक तरह की केवल चिकनाई की गांठ है।
बायोप्सी, बायोप्सी है ये?
बायोप्सी की तब ज़रूरत पड़ेगी जबकि अगर उसमें कुछ खतरे वाली बात आएगी, नहीं तो एक फाइन नीडल जिसको हम एफ एन ए सी बोलते हैं उसी से उसका टेस्ट हो जाता है और उसमें इनको बता पाएंगे कि ये जो वाली गांठें हैं वो बेनाइन हैं, और केवल तब ये इनकी ज़रूरत है ऑपरेशन की।
Okay okay
जैसे उन्होंने शायद कहा कि हाथ में और उनको उसमें दिक्कत होती है
जी
okay.
तो वो उसको ऑपरेशन से निकाल सकते हैं।
जी डॉक्टर मंडल, ये बात तो ठीक है कि स्क्रीनिंग अर्ली हो जाए तो आपका अच्छे से इलाज हो सकता है, लेकिन हमें पता कैसे चलेगा कि हमें स्क्रीनिंग करानी चाहिए? वो कौन सी बदलाव हमें बॉडी में नज़र आएंगे ताकि हम डॉक्टर को अप्रोच करें?
तो स्क्रीनिंग का जो मतलब है वो है कुछ भी महसूस होने से पहले टेस्टिंग, उसका कुछ गाइडलाइंस है और हर एक Cancer में अभी भी स्क्रीनिंग की रिकमेंडेशन नहीं आई है।
हम्म हम्म हम्म
कॉमन Cancer जहाँ पे हम स्क्रीनिंग करते हैं उसमें सबसे कॉमन है ब्रेस्ट Cancer. हमारा कंट्री में अभी भी रिकमेंडेशन उतना स्ट्रांग नहीं है, बट यूजुअली हम 40 इयर्स के ऊपर रिकमेंड करते हैं, जिसमें हर साल एक मैमोग्राफी नाम पे टेस्ट होती है जो कि सॉफ्ट एक्सरे होते हैं। कई बार उसके साथ हम एक्सरे के साथ अल्ट्रासाउंड ऐड करते हैं। सेकेंड Cancer जो हम स्क्रीन यूजुअली रिकमेंड करते हैं वो है सर्विक्स Cancer. ये एक Cancer है जो कि बहुत ही हाई क्योर रेट होती है, जो टाइम पे डायग्नोसिस होने से क्योर हो सकता है। इसके लिए साइटोलॉजी होती है और कभी-कभी हम इसको आज के दिन में H P V D N A testing भी करते हैं।
इसके अलावा जो कॉमन कैंसर्स हम स्क्रीन की बात करते हैं तो उसमें ऑफकोर्स आ जाते हैं कोलोरेक्टल कैंसर, प्रोस्टेट कैंसर, और आज के दिन में हो सकता है कि सोशल मीडिया के हिसाब से आपने देखा होगा लंग कैंसर में लो डोज सीटी स्कैन के रोल। तो ये चार पांच कॉमन कैंसर है जहाँ पे हम स्क्रीनिंग रिकमेंड करते हैं।
जी
स्क्रीनिंग का मतलब ही ये है कि कोई सिम्टम्स नहीं है, उसी टाइम पे आप टेस्ट करके डायग्नोस कर रहे हैं।
जी बिल्कुल, क्योंकि इमेजिंग हमेशा यूज़ की जाती है डॉक्टर नवनीत स्क्रीनिंग के लिए। अब इमेजिंग में एक्सरे भी है, कई बार कहते हैं जी सीटी स्कैन, एमआरआई, मैमोग्राफी, तो फिर कैसे चयन करें कि इनमें से कौन सा ज़रूरी है?
तो आई थिंक इसमें आपको मैं दो चीज़ों के बारे में क्लियर करना चाहूँगी। सबसे पहले तो ब्रेस्ट कैंसर की जैसे बात करें, वो औरतों में सबसे कॉमन कैंसर है और बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और बहुत यंग पेशेंट्स में भी अब ये बीमारी बन रही है जो कि पहले नहीं हुआ करती थी।
Okay,
तो उसमें सबसे ज़रूरी है अवेयरनेस कि आ, हम मरीज़ को पहले बताया करते थे कि आप सेल्फ एग्जामिनेशन करो, आपको आ, किसी एक्सरे से पहले भी खुद से अपने हाथ से अपने ब्रेस्ट को एग्जामिन करने का उसका एक ख़ास तरीका है आ, जिसके कि स्टेप्स जब भी कोई किसी सेंटर को विज़िट करता है या बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पे वो इन्फॉर्मेशन मिल जाती है।
right,
तो सिस्टमेटिकली अपने आप को कैसे चेक करना है ये लेडीज़ को पता होना चाहिए। अब उसको हम, क्योंकि वो उसकी वजह से लोगों को शायद ज़्यादा टेंशन हुआ करती थी, तो उसको अब हम कहते हैं ब्रेस्ट अवेयरनेस।
okay,
तो आपकी नॉर्मल ब्रेस्ट कैसे छूने में और कैसे देखने में महसूस होती है ये आपको पता होना चाहिए।
हम्म
उसके अलावा आप महीने में अपने को एक बार चेक करते रहो और अगर कोई भी ऐसी चीज़ जो नई है या तकलीफ़ दे रही है तो उसके लिए आप ज़रूर ओपिनियन के लिए जाओ।
हम्म जी।
मैमोग्राफी एक टूल है जो कि बहुत वेस्टर्न कंट्रीज़ में as a national policy programme में वो यूज़ होता है, लेकिन क्योंकि हमारे यहाँ पे साधन की कमी है, बहुत बड़ी पॉपुलेशन है, तो हमारे पास में उसको जस्टिफाई करने के लिए रिसोर्सेज नहीं है।
okay,
तो मैमोग्राफी हम तब करते हैं जबकि कोई हमें लगता है कि उस मरीज़ का कोई हाई रिस्क है।
okay,
सो, कई पेशेंट्स के साथ में या कई लोगों के साथ में रिस्क फैक्टर्स होते हैं जो कि बहुत स्ट्रांगली एसोसिएटेड है, उनको हम मैमोग्राफिक स्क्रीनिंग के लिए बताते हैं।
हम्म
okay,
और जो बहुत यंग होते हैं जिनमें कि मैमोग्राफी नहीं हो सकती उनको हम एमआरआई के लिए बताते हैं।
okay,
जी।
तो एक पर्टिकुलर बीमारी की स्क्रीनिंग के लिए एक सिंपल एग्जामिनेशन से लेके एक टेस्ट,
okay,
हम्म
और पहले किसी भी टेस्ट को, टुकड़े को या सुई को डालने से पहले हमेशा इमेजिंग करते हैं।
okay, okay.
जी, एक कॉलर हमारे साथ भोपाल से जुड़ गए हैं। हेलो। हेलो।
Doctor Pradeep,
हेलो,
जी नमस्कार, अपना सवाल पूछिए।
मैं भोपाल से डॉक्टर प्रदीप साहू बोल रहा हूँ। Good morning everyone.
Good morning.
good morning.
Good morning.
मैं आपकी डॉक्टर्स की टीम से कि जो अलग अलग टाइप के कैंसर्स होते हैं उनके इनिशियल वार्निंग सिम्टम्स में क्या फर्क होता है और ये सिम्टम्स कितने दिन पहले दिखाई देते हैं, एक तो मेरा ये है। दूसरा ये है वो कौन से कैंसर होते हैं या वो कैंसर की कौन सी स्टेज होती है जिसमें सिंगल स्टेप थेरेपी से ट्रीटमेंट हो जाता है या हो सकता है, और वो कौन से कैंसर है जिसमें कि मल्टी स्टेप थेरेपी से ट्रीटमेंट होता है।
जी, thank you.
प्लीज, है ना।
आ, एक बार मैं सवाल और सुनना चाहूँगा जो पहले वाला, क्योंकि थोड़ा सा नॉइज़ आ रहा था।
Doctor साहब पहला सवाल, जी जी, वो पूछ रहे थे कि वार्निंग साइन, पहले वार्निंग साइन क्या होते हैं अलग अलग कैंसर्स में?
तो आ, वो डिपेंड करता है कि किस ऑर्गन का Cancer है। अगर मैं ब्रेन ट्यूमर की बात करूँ तो उसमें नॉर्मली हेडेक, कभी कभी उसमें सीजर्स या फिट्स जिसको हम कहते हैं, या फिर वीकनेस जैसे किसी को स्ट्रोक में भी हो सकता है, तो ऐसे वाली सिम्टम्स ब्रेन ट्यूमर में हो सकता है। अगर हम हेड नेक Cancer की बात करते हैं, जैसे कि ओरल Cancer हमारा देश में सबसे कॉमन है, तो वहाँ पे जिसको हम छाला कहते हैं, जीभ में नॉन हीलिंग अल्सर, सो हम इसको कहते हैं नॉन हीलिंग अल्सर, यानी एक छाला जो ठीक नहीं हो रहे हैं, या फिर नेक में कोई गांठ है जिसको हम लिम्फ नोड कहते हैं, तो गांठ हो सकता है, छाला हो सकता है, नॉन हीलिंग अल्सर हो सकता है। ब्लीडिंग जैसे कि रेक्टम से होती है रेक्टल Cancer में या कोलोन Cancer में, तो ब्लीडिंग, प्रेजेंस ऑफ स्वेलिंग और lump, non healing ulcer.
hmm
Lung cancer में जो होता है कि तीन से चार हफ्ते से ज़्यादा खांसी हो रही है, जिसके साथ कभी कभी ब्लीडिंग भी हो सकता है। आ, एक स्किन Cancer होता है जिसको हम कहते हैं कि मार्जोलिन्स अल्सर, जो कभी बर्न हुआ था उस जगह में कभी अल्सर हो गया और वो अल्सर हील नहीं हो रहा है। तो ये है चार पांच कॉमन सिम्टम्स जिससे हम सोच सकते हैं कि किसी को Cancer हो सकता है।
ओके ओके फाइन,
जी। डॉक्टर, सर्विक्स Cancer की अगर हम बात करें, आ, ऐसा कहा जाता है कि ये फर्टिलिटी पर अफेक्ट करता है, इसका क्योर हो जाता है तब भी क्या आ, ये फर्टिलिटी को अफेक्ट करेगा? और क्या कोई ऐसी प्रिवेंटिव कोई इसके लिए इंजेक्शंस वगैरह कुछ वैक्सीन्स अवेलेबल हैं?
आई थिंक पहली बात तो बात करते हैं स्क्रीनिंग की और प्रिवेंशन की इस बीमारी के बारे में, क्योंकि ट्रीटमेंट बहुत मल्टी मोडालिटी होता है और उसको क्या स्टेज में डायग्नोसिस हुआ और किस तरह का ट्रीटमेंट मिला, फर्टिलिटी उससे डिफेक्ट उससे डिटरमिन होता है। तो सर्वाइकल Cancer की स्क्रीनिंग का <clears throat> बहुत सिंपल सा तरीका है कि उसमें वो आ, केवल एक विजुअल इंस्पेक्शन से, पर उसके लिए आपको किसी डॉक्टर को, किसी गायनेकोलॉजिस्ट को चेक करवाना पड़ेगा और वो उनके पास में ख़ास तरह का इक्विपमेंट होता है जिससे कि वो देख के भी बता सकते हैं कि इसमें बीमारी होने का खतरा है कि नहीं है, और उसके अलावा अगर ज़रूरत पड़ती है तो उसमें से वो एक टेस्ट ले लेते हैं। आ, ये जो Cancer है हमारे देश में सबसे पहले पहले सबसे ज़्यादा हुआ करता था।
ओके।
आ, इससे पहले ब्रेस्ट Cancer के नंबर वन Cancer बनने से पहले सर्वाइकल Cancer बहुत कॉमन था, क्योंकि लोगों में अवेयरनेस कम थी, पर्सनल हाइजीन, सेक्सुअल हाइजीन के बारे में उतना लोग नहीं जानते थे।
हम्म।
और फिर इसके बारे में क्या वजह है ये आइडेंटिफाई हुई <clears throat> कि एक वायरस है जिसको कि अगर हम एक वैक्सीन से कंट्रोल कर लेते हैं तो इसका रेट बहुत कम हो जाता है।
हम्म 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 हम्म
तो उसके लिए वैक्सीन अवेलेबल है जो कि लड़कियों को आमतौर पे नौ से ग्यारह साल की उम्र में या बारह साल की उम्र में मिलना होता है।
okay
हम्म
इस टू डोज वैक्सीन, और अभी रिसेंटली जो हमारे अपने देश में इस
okay
हम्म जी।
वैक्सीन का प्रोडक्शन चालू हुआ और इसकी कॉस्ट कम हुई। अभी नेशनल प्रोग्राम में इसको कवर नहीं किया गया है, लेकिन ये वॉलंटरी है और लोग ले सकते हैं। तो इस
तो कहाँ से कहाँ से ये वैक्सीन लगवा सकते हैं?
किसी भी हॉस्पिटल में, किसी भी हॉस्पिटल में it can be a community health centre, private facility या मेडिकल कॉलेज तो ये दवाई अवेलेबल है, लेकिन uh, दो इंजेक्शंस जो उसका स्टिपुलेटेड टाइम पीरियड है उसमें लेना होता है।
ओके। हम्म।
जी बिल्कुल। तो एक तो Cancer हुआ हमारा सर्विकल Cancer महिलाओं में, जिसकी वैक्सीन उपलब्ध है, जैसा आपने कहा आठ से बारह साल की उम्र में। और कौन से Cancer हैं जो वैक्सीन से प्रिवेंट हो सकते हैं?
एक और Cancer जिसको हम वैक्सीन से प्रिवेंट कर सकते हो है लीवर की Cancer, जो हेपेटाइटिस बी वायरस से हो सकता है। हेपेटाइटिस, क्रॉनिक हेपेटाइटिस, उसका एक रीज़न है हेपेटाइटिस बी इन्फेक्शन, जो कि डिफरेंट रीज़न से हो सकता है और बहुत साल क्रॉनिक हेपेटाइटिस बी रहने के बाद उससे कुछ पेशेंट में ये Cancer में कन्वर्ट हो सकता है।
ओके, ओके,
तो अगर हम हेपेटाइटिस बी को प्रिवेंट कर सकते हैं तो of course hepatitis B related जो Cancer है वो प्रिवेंट हो सकता है।
ओके।
इसके अगेंस्ट में वैक्सीन होती है, दो डोज लेना होता है और उसको फिर एवरी मतलब हर साल या हर दो साल में उसको टाइटर चेक करना होता है कि एंटीबॉडी एडिक्वेट अमाउंट में शरीर शरीर में हमारा है कि नहीं। अगर नहीं है तो फिर उसमें फिर बूस्टर डोज लगानी होती है।
जी, हमारे पास एक मिनट शेष रहा है। आज हम बात कर रहे थे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की कि कैसे अब आप एयरपोर्ट जाएं, your face is the boarding pass. क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से हम Cancer डिटेक्शन, Cancer ट्रीटमेंट में भी मदद ले सकते हैं?
डेफिनेटली आई थिंक एआई का जो रोल है वो uh, आने वाले टाइम में बिल्कुल एक्सपोनेंशियली एक्सपैंड कर रहा है। अभी उसको हम सपोर्टिव या एक एडिशनल रोल कहते हैं। इट्स नॉट कि एआई अकेले से आके सब बीमारी को पकड़ लेगा और इलाज कर देगा। उसके लिए it's is going to support doctors to make a diagnosis and क्या ट्रीटमेंट बेस्ट है, क्योंकि अब जैसे आप ने हमने बात करी बीस साल में Cancer इतना एडवांस हुआ कि अब उसको हम क्रॉनिक डिसीज़ की कैटेगरी में ला पा रहे हैं। तो बहुत सारी नॉलेज है जो कि एक एक इंसान को हर वक्त याद रखना पॉसिबल नहीं है। तो कहाँ पे बेस्ट डिसीजन क्या है उसके बारे में एआई हमें हेल्प करेगा। बहुत सारे एक्सरेज जो है, अगर हमें कोई सेकंड ओपिनियन चाहिए, जैसे मैमोग्राफी एक टेस्ट होता है लेडीज़ के Cancer स्क्रीनिंग के लिए, तो उसके लिए एक आदमी की रिपोर्टिंग में थोड़ा सा एरर हो सकता है, तो उसको second person, third person as a second reporter AI can be used. उसके अलावा एआई के बहुत सारे यूजेस होने वाले हैं ड्रग डिस्कवरी में, ऑर्गन रिकंस्ट्रक्शन में, so we have a long way to go.
Last thirty second, genetic therapy, is that the way forward?
मुझे तो यही लगता है कि अगर हम वे फॉरवर्ड की बात करें तो ये Cancer जेनेटिक्स और जीन रिलेटेड जो थेरेपी फ्यूचर में अवेलेबल हो सकता है, जो कि मेरा हिसाब से जो मैं समझ रहा हूँ कि शायद ये कभी एक टाइम आएगा जब ये परमानेंट क्योर दे सकता है, क्योंकि उसके पहले हमने बहुत रिसर्च अब तक कर लिया जिसमें ड्रग्स हैं, इक्विपमेंट्स हैं, मशीन्स हैं, लेकिन परमानेंट क्योर एक सिंपल क्योर अभी भी नहीं है, जो एक अभी भी मिथ है।
हम्म।
हो सकता है कि वही फ्यूचर है जो जो हमें परमानेंट क्योर दे सकता है।
जी बिल्कुल। तो यानी Cancer अवेयरनेस से सक्सेस स्टोरीज बहुत हैं और लगातार विज्ञान तेज़ी से कदम बढ़ा रहा है। हो सकता है एक पल ऐसा आए कि कभी कीमोथेरेपी की ज़रूरत ही ना पड़े, या जैसे डॉक्टर नवनीत ने कहा एक ब्लड टेस्ट से ही आप स्क्रीन कर सकें। काश ऐसा जल्दी हो। आज कार्यक्रम में आके जागृति करने के लिए डॉक्टर नवनीत आपका और डॉक्टर दोदल आपका बहुत बहुत आभार।
हम भी उम्मीद रखते हैं।
Thank you.
Thank you so.